गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, स्वागत है आपका ESZ Academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आज से हमारी हिंदी की जो कक्षाएं हैं वो विधिवत रूप से प्रारंभ हो रही है, ठीक है। और इसीलिए और अंग्रेजी भाषा की भी हमारी कक्षाएं प्रारंभ हो रही है। सभी कक्षाएं विधिवत रूप से संचालित की जाएगी। सबसे पहले आपको क्या काम करना है कि प्ले स्टोर पे जाके आपको टाइप करना है ESZ Academy. जब आप टाइप करेंगे तो वहां पे आपको ESZ Academy का एक लोगो दिखाई देगा और उस ऐप को आप डाउनलोड कर देना, ठीक है। देखिए, जब आप ऐप को डाउनलोड करोगे तो उससे आपको क्या-क्या फायदे हैं। एक, जो भी हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर होंगे वो आपको दिखाई देंगे, हिंदी की कक्षाएं, आपकी अंग्रेजी की कक्षाएं, सभी कक्षाएं वहां पे विधिवत रूप से संचालित होगी। और साथ में कभी आपका जो डाउट सेशन होगा उसकी भी क्लासें होगी और क्वेश्चन आंसर का जो सेशन चलने वाला है वो भी वहां पे जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो चलिए शुरू करते हैं आज हम वर्णमाला की सीरीज को। तो आज हम इस हिंदी की सीरीज में पहला टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, वर्णमाला। देखिए, वर्णमाला की अगर मैं बात करूं तो वर्णमाला की परिभाषा क्या कहती है? वर्णमाला की परिभाषा कहती है क्या? देखिए, वर्णमाला दो शब्दों से मिलकर बना आपके पास, वर्ण और माला। वर्ण और माला से मिलके बना है। देखिए, वर्ण क्या होता है? वर्ण की अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं, परिभाषा की बात करूं, तो वर्ण की परिभाषा कहती है कि भाषा की वह सबसे छोटी इकाई जिसके और अधिक टुकड़े न किए जा सके, तो उसको हम क्या नाम देते हैं? वर्ण नाम देते हैं। अब जब जैसे कि आपके पास एक माला होती है, माला में जब एक एक दाना पिरोया जाता है तो तब जाके वह एक माला बनती है। ऐसी जब हम वर्णों के सुव्यवस्थित वर्णों को सुव्यवस्थित ढंग से पढ़ते हैं तो उन्हीं सभी वर्णों को मिला के क्या कहा जाता है? वर्णमाला। यानी वर्णमाला की अगर मैं परिभाषा की बात करूं तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला नाम दिया गया है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, वर्णमाला की बात कर रहे हैं तो वर्णमाला में वर्ण के बारे में तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा। और वर्ण की डेफिनेशन कहती है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। और इसके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते। अच्छा, एक बात याद रखना कि वर्ण का ही दूसरा नाम क्या कहलाता है? तो वर्ण को ही हम दूसरी भाषा में ध्वनि भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, समझिए इस चीज को। जैसे मैंने यहां पे लिखा है आ, ठीक है, तो ये आपके पास क्या है? अब मैं इसे लिख रहा हूं तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा वर्ण। जब मैं इसे लिखता हूं तो ये क्या कहलाएगा आपके पास? ये कहलाएगा वर्ण, जो इसका लिखित रूप है। तो आ लिखा है मैंने, तो मैं इसे लिख रहा हूं तो ये लिखना, जिन चीजों को मैं लिखता हूं वो कहलाते हैं वर्ण। जबकि अगर मैं आ को लिख के, लिख के नहीं बोल के बोलता हूं, जैसे मैंने कहा आ, तो ये क्या है मेरा? ये मौखिक रूप है। और ये कौन सा रूप है? यह है लिखित रूप। बस इतना ही डिफरेंस है कि वर्ण की जब बात की जाएगी तो वर्ण की डेफिनेशन क्या कहती है? तो वर्ण की डेफिनेशन कहती है कि यह क्या है? ध्वनि का लिखित रूप, लिखित रूप। वर्ण की बात की जाएगी तो वर्ण क्या है? वर्ण ध्वनि का लिखित रूप है। और अगर मैं बात करूं ध्वनि की, तो ध्वनि की क्या परिभाषा है? तो ध्वनि की परिभाषा कहती है कि वर्ण का मौखिक रूप, मौखिक रूप। ठीक है, तो क्लियर हो गई चीजें। वर्ण को एक और नाम से जाना जाता है जिसे क्या कहा जाता है? ध्वनि, या फिर ध्वनि को एक अन्य नाम से जाना जाता है जिसे क्या कहा जाता है? वर्ण। और वर्ण की परिभाषा क्या है? पहली परिभाषा कहती है कि भाषा की वह सबसे छोटी इकाई जिसके और अधिक टुकड़े न किए जा सके। और एक और अन्य परिभाषा क्या कहती है वर्ण की? कि वर्ण ध्वनि का लिखित रूप है। और ध्वनि की परिभाषा क्या कहती है? कि ध्वनि वर्ण का मौखिक रूप है। क्लियर है चीजें? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे आपके पास आता है लिपि। तो लिपि की परिभाषा क्या है? देखिए, हर भाषा को लिखने के लिए एक लिपि की आवश्यकता होती है। अब सपोज मैं आपके पास हिंदी में आ लिख रहा हूं तो इसकी भी कोई लिपि है। अंग्रेजी भाषा में मैं अगर ए लिखता हूं तो इसकी भी, इस भाषा की भी अपनी कोई लिपि है और हिंदी भाषा की भी अपनी कोई लिपि है। तो लिपि आपको क्या होता है? लिपि से हमें भाषा का ज्ञान होता है। ठीक, अब देखिए लिपि की अगर मैं परिभाषा की बात करूं तो लिपि की परिभाषा क्या कहती है कि किसी भाषा में वर्णों के लिखने के ज्ञान या भाषा को लिखने की शैली को ही लिपि कहते हैं। तो इसे क्या कहेंगे? भाषा को लिखने की शैली, भाषा को लिखने की शैली या व्यवस्था लिपि कहलाती है।
लिपि कहलाती है। तो ये हमने लिपि की परिभाषा पढ़ ली है। तो लिपि की परिभाषा क्या कहती है कि भाषा को लिखने की शैली या व्यवस्था को, भाषा को लिखने की व्यवस्था लिपि कहलाती है। अब अगर मैं बात करूं हिंदी भाषा की, तो हिंदी भाषा की लिपि क्या आपके पास? हिंदी की लिपि है देवनागरी। ठीक है, ऐसे आपके पास अगर मैं बात करूं अंग्रेजी भाषा की, तो अंग्रेजी भाषा की लिपि क्या आपके पास? तो अंग्रेजी भाषा की लिपि रोमन लिपि। ठीक है, ऐसी बात करता हूं अगर पंजाबी भाषा की, तो पंजाबी भाषा की लिपि है गुरुमुखी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखिए, देखिए जब मानव का पृथ्वी पर जन्म हुआ और मानव ने जो आदिवासी थे उन्हें जब यह लगा कि यार भाषा के बिना कोई फायदा नहीं, यानी अपने अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाया जाए, तो उन्हें लगा कि भाषा, तब उन्हें भाषा की जो आवश्यकता थी वो महसूस हुई। तो भाषा की आवश्यकता को महसूस करने के लिए उन्होंने क्या किया, कुछ लिपि चिन्ह बनाए। अब सपोज मैं बात करता हूं अगर हिंदी भाषा की, तो देखिए हिंदी भाषा में सपोज अगर मैं लिखता हूं का, या फिर मैं लिखता हूं खा, या मैंने लिखा है आ, तो ये बेसिकली है क्या? तो ये बेसिकली है कि ये चिन्ह है एक, जिससे मुझे पता चला कि अच्छा अगर मैं जो का लिखना है तो मैं हमेशा का को ऐसे ही लिखूंगा, यानी का का इसके अलावा और कोई रूप नहीं है। तो ये बेसिकली है क्या? तो इन्हें कहा जाता है लिपि चिन्ह, या फिर मैं इन्हें चिन्ह भी कह सकता हूं, लिपि चिन्ह कहिए या फिर चिन्ह कहिए। ऐसे अगर अंग्रेजी भाषा की बात आती है तो अंग्रेजी भाषा में मैं क्या लिखता हूं आपके पास, सपोज जैसे मैंने लिखा ए, या तो ऐसे लिखूंगा या फिर ऐसे। ऐसे अगर बी लिखना है तो ऐसे लिखूंगा। तो देखिए ये क्या, ये बेसिकली है क्या, ये चिन्ह है। और इन चिन्हों से मुझे क्या पता चल रहा है, किसी वर्ण के बारे में पता चला कि अच्छा ये अक्षर ऐसे ही लिखा जाएगा। तो ये आपके पास लिपि चिन्ह है, जिनको हम क्या कहते हैं, इन्हीं को लिपि चिन्ह के माध्यम से हमें भाषा का ज्ञान होता है, यानी भाषा को लिखने की जो कला है उसी को क्या कहा जाता है, लिपि कहा जाता है आपके पास। अब देखिए एक आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन है कि लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को क्या कहते हैं। अब व्यवस्थित क्रम क्यों, देखिए जैसे सपोज हम जब स्वर के बारे में बात करें या व्यंजन के बारे में बात करो तो इनका एक क्रम है आपके पास। अगर मैं लिखूं आ, तो आ के बाद एक क्रम है इसका कि बड़ा आ, ऐसी छोटी ई या फिर बड़ी, तो ये क्रम से चलेंगे आपके पास। ठीक है, तो जैसे क्वेश्चन है कि लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम, तो व्यवस्थित क्रम किस श्रेणी में, ये ये क्या है, चिन्ह है और इनका एक व्यवस्थित क्रम है। तो यही क्वेश्चन कह रहा है कि लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को क्या कहते हैं या फिर व्यवस्थित क्रम को कहते हैं।
अब हमें पता है कि वर्णमाला की परिभाषा कहती है कि वर्णों के व्यवस्थित समूह को, वहां पे भी व्यवस्था बनाई जाती है और यहाँ पे भी व्यवस्था बनाई जाती है। तो लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को क्या कहेंगे? तो याद रखना हमेशा लिपि चिन्हों के व्यवस्थित क्रम को भी क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। और वर्णों के व्यवस्थित क्रम को भी क्या कहते हैं? तो उसे भी वर्णमाला नाम दिया जाता है। जबकि बात करें वर्ण की, तो वर्ण क्या है? ये भाषा की सबसे छोटी इकाई मानी जाती है, ठीक है। और ध्वनि आपको पता है कि ध्वनि क्या है? वर्ण का ही दूसरा नाम ध्वनि कहलाता है। और शब्द जब कई वर्ण आपस में मिलकर कोई सार्थक अर्थ दे तो वो क्या कहलाता है? तो तब जाके वो एक शब्द का निर्माण करता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है आपके पास वर्ण। तो वर्ण का जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो वर्ण को दो प्रकार से पढ़ा जाता है, ठीक है, या फिर दो भागों में बांटा जाता है। देखिए, एक प्रकार कहलाता है स्वर और एक प्रकार कहलाता है व्यंजन। अब यहां देखिए, जैसे ये लिखा आपके पास का, तो का आपके पास ये क्या है? ये वर्ण है, अभी ये व्यंजन नहीं है, ये वर्ण कहलाएगा। और जब मैं इसका वर्ण विच्छेद यानी का को मैं तोड़ूंगा तो ये किस रूप में टूटेगा? ये टूटेगा आपके पास का और आ, है ना। हम वर्ण के बारे में क्या पढ़ रहे हैं कि वर्ण किससे मिलकर बना? स्वर और व्यंजन से। तो ये क्या है? ये वर्ण है। तो जब इसका विच्छेद किया, वर्ण विच्छेद, तो ये क्या मिल गया हमारे पास? तो ये इसको कहते हैं व्यंजन और इसको क्या कहते हैं? स्वर। यानी कहने का मतलब कि वर्ण का निर्माण हमेशा स्वर और व्यंजन के संयोग से होता है। अब देखिए, हमेशा याद रखना कि जिस पर हलंत लगा होगा, जैसे यहां पे का पे हलंत लगाए तो ये कभी भी वर्ण नहीं माना जाएगा, ये हमेशा क्या माना जाएगा? ये हमेशा व्यंजन माना जाएगा। और अगर आपने इस पर हलंत नहीं लगाया तो तब ये वर्ण कहलाएगा। यानी हर वर्ण का, जैसे आप कहते हो का, तो जब आप का का उच्चारण करोगे तो एक आपको लास्ट में आ की ध्वनि सुनाई देगी, का आ की ध्वनि सुनाई दे रही है तो वो आपके पास क्या है? स्वर, और ये आपके पास व्यंजन, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पे लिखा है का खा गा, लेकिन इनमें बात क्या है कि इनमें हलंत नहीं लगा है, तो अगर हलंत नहीं लगेगा तब ये वर्ण कहलाएंगे, और अगर इनमें हलंत लग जाता है तो तब ये क्या कहलाते हैं? तब ये कहलाते हैं व्यंजन, ठीक है।
नीचे से देखिए लिखा है कि हलंत का मतलब है कि इसके अंदर का स्वर बाहर निकल गया है। क्या मतलब है इस बात का? देखिए इसका मतलब है कि जब हम का का उच्चारण करेंगे तो का के उच्चारण में आ की ध्वनि तो आएगी। जैसे मैं कहता हूं का, तो जब मैं का कह रहा हूं तो मुझे एक लास्ट में आ की साउंड सुनाई दे रही है। लेकिन जब मैं कह रहा हूं का, कौन सा का? जिसके नीचे हलंत लगा है। तो जब मैं कहता हूं का, तो याद रखना ये एक व्यंजन है। और व्यंजन की परिभाषा क्या कहती है? तो व्यंजन की परिभाषा कहती है कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से किया जाता वे व्यंजन कहलाते हैं। लेकिन फिर से वही बात कि हलंत लगाए, और हलंत का मतलब है कि इसके अंदर का स्वर बाहर निकल गया है। यानी जब मैं इसका उच्चारण करूंगा का का, तो मुझे ऐसे उच्चारण करना है कि आ की ध्वनि आए ना। तो क्या ये पॉसिबल है? कहिए का। तो जब भी आप का का उच्चारण करोगे आ की ध्वनि तो आएगी ही आएगी। यानी इससे हमें एक बात का पता चला क्या, कि स्वरों के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है। व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि आ की ध्वनि है, उसे उसके बिना हम इसको बोल ही नहीं सकते का को। जब भी हम का कहेंगे तो आ की ध्वनि तो आएगी ही आएगी, ठीक है। और अगर इसमें हलंत लगा है तो आ की ध्वनि नहीं आनी चाहिए। यानी अगर हम कहने का मतलब कि स्वरों का, कि स्वरों के बिना व्यंजन कभी भी उच्चारित होगा ही नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला आपके पास, अब थोड़ा इनके बारे में देख लेते हैं। वर्ण के बारे में हमने पढ़ा कि वर्ण दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है स्वर और दूसरा होता है व्यंजन। तो स्वर की परिभाषा क्या कहती है आपके पास? देखिए, स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को स्वर कहते हैं। ठीक है, स्वर की परिभाषा क्या कहती है कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता हो। कहने का मतलब कि स्वर जब उच्चारित करते हैं तो किसी और की सहायता नहीं लेनी पड़ती इसमें। जबकि व्यंजन की परिभाषा क्या कह रही थी कि व्यंजन का उच्चारण हमेशा स्वर की सहायता से किया जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहां पे, अब मैंने ये स्वर लिख दिए हैं यहां पे, आ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, आह। तो याद रखना जब आप कहते हो आ, तो जब आप आ की ध्वनि निकाल रहे हो तो ऐसा लग रहा है कि कोई और भी ध्वनि सुन रही, सुनाई दे रही है लास्ट में। जैसे जब आप उच्चारण कर रहे थे का का का, तो का का जब उच्चारण कर रहे थे किसकी ध्वनि सुनाई दे रही थी लास्ट में? आ की ध्वनि। तो जब मैं अब मैं कह रहा हूं कि आ का उच्चारण कीजिए आ, तो क्या कोई ध्वनि सुनाई दे रही है आ के अलावा? तो आ के अलावा कोई और ध्वनि सुनाई नहीं दे रही। उसका कारण क्या है? क्योंकि स्वर की परिभाषा कहती है कि स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले, यानी किसी और की सहायता नहीं लेगा स्वर, ये अपने आप में ही, अपने आप में ही कंप्लीट है, यानी किसी और की इसको मदद की जरूरत ही नहीं है आपके पास। ठीक है। अच्छा, अब एक बार याद रखना कि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन क्वेश्चन बनते हैं, वो देखिए। पहला है इनकी कुल संख्या। अगर कभी भी एग्जामिनर आपसे पूछे कि स्वरों की कुल संख्या कितनी होती है, तब हमेशा आप आंसर करके आओगे कितना? तेरह। अगर स्वरों की कुल संख्या पूछता है तो तेरह। तेरह क्यों? इनको काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। तो जब स्वरों की कुल संख्या पूछता है तो सभी स्वरों को काउंट किया जाता है, तो तब हमेशा आंसर कितना लिखोगे? तेरह। लेकिन अगर कभी पूछेगा कि स्वरों की संख्या कुल नहीं पूछे, क्या पूछे सिर्फ कि स्वरों की संख्या कितनी होती है, तो तब हमेशा आंसर कितना लिखोगे? ग्यारह। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा कि कुल स्वरों की संख्या होती है तेरह, लेकिन अगर पूछे कि स्वरों की संख्या तो तब ग्यारह क्यों? तब ये जो दो लास्ट के हैं अंग और आहा, इनको काउंट नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये दोनों को अयोगवाह माना जाता है, क्योंकि ये दोनों किसकी श्रेणी में आ जाते हैं? अयोगवाह की। तो याद रखना कि जब पूछे कुल स्वरों की संख्या तब तेरह, तब सभी को काउंट करना है। लेकिन अगर पूछेगा कि स्वरों की संख्या तब अंग और आहा को छोड़ देते हैं। तो कुल है तेरह, तेरह में से दो को माइनस कर दीजिए तो बचे कितने? ग्यारह। ठीक है। अब अयोगवाह क्या होते हैं, तो अयोगवाह के बारे में आगे जानेंगे। आगे देखिए, आगे लिखा है कि मूल स्वरों की संख्या। मूल स्वर क्या है आपके पास? देखिए मूल स्वर वे स्वर होते हैं जो हमारे पास पहले से थे और जिनकी मदद से हमने दूसरे स्वरों का निर्माण किया है, वे क्या कहलाते हैं? वे मूल स्वर कहलाते हैं। और मूल स्वर की संख्या कितनी मानी गई है? तो चार मानी गई है। अब चार कौन कौन से आपके पास मूल स्वर? मूल स्वर चार होते हैं, कौन कौन से? एक होता आ, ई, उ और री। तो ये आपके पास चार मूल स्वर माने गए हैं। अब मूल स्वर का मतलब क्या है कि जो हमारे पास पहले से मौजूद थे और जिनकी सहायता पर हमने अन्य स्वरों का निर्माण किया है। अब आप अगर इसको देखो तो ये देखिए, ये आ से मिलके, ऐसा नहीं लग रहा है कि ये वाला जो बड़ा वाला आ है ये इस दो आ से मिलके बना है, यानी जब आ और आ मिला तो तब इन्होंने क्या निर्माण किया? बड़ा आ का। ऐसी जब हमारे पास छोटा ई था, दो छोटे ई को मिला के हमने क्या बनाया, बड़ी ई बनाया। ऐसी ऊ की बात करूं तो छोटा ऊ फिर छोटा ऊ मिला तो इन्होंने किसका निर्माण किया, बड़े ऊ का। ऐसे ही री और री का जब मेल किया तो ये क्या बना, री। लेकिन इसका प्रयोग हमारे पास हिंदी भाषा में नहीं पाया जाता। ठीक है, चल आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे कहता है कि मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या, और मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी बताई गई है, तो दो लिखा गया है। एक कहलाती है लघु मात्रा और दूसरी कहलाती है आपके पास गुरु मात्रा। तो देखिए क्या होता है, जैसे मैं अगर बात करूं लघु मात्रा की, तो लघु मात्रा की जब मैं बात करता हूं तो लघु मात्रा कौन सी होती है, जो आप पीछे से लगाते हैं, जैसे ये वाली मात्रा। और जब मैं बात करता हूं गुरु मात्रा की, तो गुरु मात्रा कौन सी होती है, ये वाली, है ना। जैसे सपोज लघु मात्रा में आपने एग्जाम्पल की बात करूं तो जैसे आप लिखते हो निशा, गुरु मात्रा में जैसे आप लिखते हो नीलम, या जैसे लिखा नीमा, है ना, जैसे आप लिखते हो निर्मल। तो ये जो मात्रा है, ये जो छोटी ई की मात्रा जो होती है, तो छोटी ई की मात्रा ये होती है, आपका छोटा ई ये है, इसकी कौन सी मात्रा, ये वाली जो मात्रा, तो इसको क्या कहा गया है, इसको कहा गया लघु मात्रा। और जबकि जो बड़ी ई की मात्रा होती है जो आपके पास ऐसे लगती है पीछे से, तो इसको कहा जाता है गुरु मात्रा। ठीक है, याद रखना, अगर कभी भी एमपी राजस्थान के जो एग्जाम होते हैं वहां पे अगर आपके पास एक क्वेश्चन आता है कि मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी मानी जाती है, तो तब आप हमेशा आंसर करके आएंगे कितना, दो। तब हमेशा आप आंसर करेंगे दो। क्लियर है चीजें, क्लियर है? ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए अगला क्या कह रहा है आपके पास, स्वर की मात्रा। अब स्वर की मात्रा क्या होती है आपके पास, यहां देखिए कि स्वर की मात्रा की जब मैं बात करूं यहां पे, तो स्वर की मात्रा में व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के उच्चारणों को स्पष्ट करने के लिए जब व्यंजन के साथ स्वर का योग करते हैं तो स्वर अपने मूल रूप में न आकर जिस रूप में आता है उसे, तो उस रूप को स्वर की मात्रा कहते हैं। क्या मतलब है इस बात का, देखिए क्या होता है आपके पास। देखिए जैसे हम, अगर मैं बात करूं यहां पे आ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग और आ। स्वर की मात्राएं क्या हुई? तो बात करते हैं पहले स्वरों की मात्रा। मात्रा कितनी होती है स्वर की? यहां देखिए, अगर मैं बात करूं आ की, छोटे आ की, तो इसकी कोई मात्रा नहीं होती, इसकी कोई मात्रा नहीं होती इस छोटे आ की। बड़े आ की बात करूं तो इसकी एक मात्रा आती है ये वाली, ठीक। जैसा आप लिखते हो रा, रा लिखते हो तो रा कैसे लिखते हो? रा, ये, ये वाली जो मात्रा ये बड़े आ की मात्रा है। ई की जो मात्रा होती है वो छोटी ई की मात्रा ये होती है। जैसे आप लिखोगे कभी क्या, निशा, अभी बताया था। बड़े ई की जो मात्रा होती है वो कैसे होती है? वो लगती है पीछे से। जब आप लिख लोगे जैसे नीलम, ऐसे छोटे ऊ की मात्रा कहां से लगती है? ये लगती है पीछे से, ठीक। बड़े ऊ की मात्रा ये लगती इधर से। री की जो मात्रा होती है वो लगती नीचे से, शब्द के नीचे से। जैसे आप लिखते हो पृथ्वी, तो पृथ्वी ये पा पे किसकी मात्रा लगी? री की मात्रा, ठीक। ए की जो मात्रा होती, याद रखना ए, इस पर कोई भी मात्रा नहीं दिख रही तो इसकी हमेशा होती है एक मात्रा। जिस पर कोई भी मात्रा नहीं उसकी एक मात्रा, और जिस पर एक मात्रा उसकी दो मात्रा। ओ की बात करूं तो इसकी एक मात्रा, औ की बात करूं तो इसकी भी दो मात्रा, ठीक है। अब यहां देखिए, अंग की बात करूं तो इसकी दो मात्राएं होती है। दो कौन कौन सी? एक होती है ये जिसको नाम दिया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं अनुस्वार, और इसको कहते हैं हम चंद्र बिंदु। क्या कहते हैं इसको? चंद्र बिंदु, ठीक है। अब इसकी हम बात करेंगे। देखिए अनुस्वार क्या होता है, जैसे आप लिखो गंगा, और मैंने यहां पे लिखा है गंगा, तो देखिए ये जो पंचमाक्षर का वर्ग का है, का खा गा घा गा, तो ये पंचमाक्षर परिवर्तित हो जाता हमेशा किसमें? अनुस्वार में। तो आगे पढ़ेंगे इसके, ये अनुस्वार हो गया, ये चंद्र बिंदु, और आहा जो होता है इसकी कौन सी मात्रा होती है? इसकी ये मात्राएं होती है जिसको हम नाम देते हैं विसर्ग।
क्लियर है चीजें? तो अभी हमने आपके पास सभी स्वरों की मात्राएं देख ली है। अब अगर मैं मात्रा की बात करूं तो काउंट करते हैं कुल कितनी मात्रा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। ये दस मात्राएं हो गई, ठीक है। और अंगोरा की दो मात्राएं होती है, लेकिन इनको हम काउंट नहीं करते। यानी अगर बात करूं तो मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी मानी गई है? दस मानी गई है, याद रखना हमेशा। क्यों? क्योंकि अंग और आहा को इसमें काउंट नहीं किया जाता। तो याद रखना हमेशा कि मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या हमेशा दस मानी जाती है। क्यों? क्योंकि अंग और आहा को इसमें काउंट नहीं किया जाता। क्लियर है चीजें? अंग और आहा को इसमें काउंट नहीं करेंगे। तो कुल कितनी बच गए? दस बच गई। आ की कोई भी मात्रा नहीं होती, तो ये आ इसकी मात्रा नहीं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ और दस। तो ये दस मात्राएं। अंग आ की मात्राएं होती हैं, लेकिन उनको हम काउंट नहीं करते। तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आए कि मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी मानी जाती है, तो हमेशा याद रखना कि स्वरों की संख्या कितनी मान के चलोगे, हमेशा दस मान के चलोगे। जबकि अभी बता चुका हूं कि अगर राजस्थान या मध्य प्रदेश जैसे एग्जाम होते हैं तो वहां पे इसकी संख्या दो मानी जाती है। लेकिन उत्तराखंड और यूपी के जो भी एग्जाम है वहां पे आपको कितने मान के चलना है, तो वहां पे आप मान के चलोगे दस। क्लियर है चीजें? ठीक। अब यहां देखिए क्या कह रहा, तो मात्राएं क्लियर हुई आप लोगों को। अब देखिए क्या चीज है, व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के उच्चारण को। अब जैसे मैं शब्द लिखता हूं का, ये का लिखा है, तो ये किससे मिलके बना आपके पास? ये मिलके बना का और आ से। तो ये जो आ है इसकी अभी बताया था कि इस आ का, आ की ये वाली मात्रा होती, यानी जब मैंने का के साथ आ मिलाया तो क्या बन गया? का। तो वही तो बात की है कि व्यंजनों के विभिन्न प्रकार के उच्चारणों को स्पष्ट करने के लिए जब हम व्यंजन के साथ स्वर का योग करते हैं तो स्वर अपने मूल रूप में न आकर जिस रूप में आता है उस रूप को स्वर की मात्रा कहते हैं। यहां देखिए, ठीक है, जैसे यहां देखिए, अब जैसे मैं लिखता हूं यहां पे आ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ठीक है, ये लेके चलता हूं। तो अगर मुझे सपोज इतना ही लेके चलते हैं, आगे भी लिख सकते हैं। हाँ देखिए, अब मुझे इनका उच्चारण करना का व्यंजन के साथ, तो कैसे करूंगा? इसको मैंने लिख दिया का, इसकी मात्रा के साथ का, छोटी ई की मात्रा के साथ की, बड़ी ई की मात्रा के साथ की, छोटे ऊ की मात्रा के साथ कु, बड़े ऊ की मात्रा के साथ कु, और री के साथ क्या लिखूंगा? क्र। तो यही तो बात है कि जब व्यंजन का विभिन्न प्रकार से विभिन्न प्रकार के उच्चारणों को स्पष्ट करने के लिए जब इसका स्वर के साथ योग करते हैं तो स्वर अपने मूल रूप में न आकर जिस रूप में आते हैं उसे क्या कहते हैं? स्वर की मात्रा, है ना। अब जो ये यहाँ पे का, इसकी तो कोई मात्रा नहीं होती, तो जैसे ये लिखा आ, तो ये का जो लिखा है इसमें स्वर की मात्रा क्या है? तो इसमें आपके पास का और आ, तो ये हमारा स्वर है, यानी ये स्वर का मेल किया इसमें किसके साथ? व्यंजन के साथ। तो जब व्यंजन के साथ स्वर का मेल किया तो जिस रूप में वो आता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं स्वर की मात्रा। क्लियर हुई चीजें? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या देखिए, आगे बढ़ते हैं। आगे आपके पास कि जब किसी शब्द में किसी व्यंजन के साथ लगातार दो स्वर जुड़ते हैं तो पहला स्वर मात्रा के रूप में जबकि दूसरा स्वर अपने वास्तविक रूप में आता है। क्या मतलब है इसका? देखिए समझिए चीजों को। जैसे एक एग्जांपल लिखा लिया हमने यहाँ पे, शुरुआत, ठीक है। अब देखिए शुरुआत का जब मैं वर्ण विच्छेद करूंगा तो क्या बनेगा इसका? इसको वर्ण विच्छेद शुरुआत का, तो ये बनेगा आपके पास सा, अब ये मात्रा किसकी? छोटे ऊ की, तो छोटा ऊ। अब रा की जो मात्रा है रा, और इस पे बड़े ऊ की मात्रा, अब आ, और लास्ट में ता और आ। तो ये हमने शुरुआत का वर्ण विच्छेद कर दिया। अब देखिए क्या बात कर रहा है कि जब किसी शब्द में किसी व्यंजन के साथ लगातार दो स्वर, तो लगातार दो स्वर कहने, एक स्वर ये हो गया और एक ये, ये हो गया आपके पास पहला स्वर और ये हो गया आपके पास दूसरा स्वर।
क्लियर है चीजें? जब किसी शब्द में लग, किसी व्यंजन के साथ लगातार दो स्वर जुड़ते हैं तो पहला स्वर मात्रा के रूप में जबकि दूसरा स्वर अपने वास्तविक रूप में आता है। यहां देखिए इसका वर्ण विच्छेद कर दिया। अब ये जो ऊ है, ये जो बड़ा ऊ है, पहले तो ये बात है कि लगातार दो स्वर आने चाहिए, तो ये हमने देख लिया, ये लगातार आ गए यहां पे, है ना। पहला वाला जो स्वर है वो अपनी मात, वो क्या होता है, पहला स्वर मात्रा के रूप में, यानी ये अपनी जो मात्रा है ये किसको दे दिया अपनी मात्रा, इसको। तो जब रा, ये है सबके पास रा और ये उ, ठीक है, फिर से लिख लेता हूं एक बार, सा उ रा उ आ ता और आ, ये लिखा है। अब ये जो पहला वाला स्वर है ये कौन सा है, ये है आपके पास बड़ा स्वर, सॉरी ये आपके पास, तो ये आपके पास पहला स्वर है। इस पहले स्वर की मात्रा कौन सी होती है, तो आपके पास ये अपनी मात्रा देखो रा को, तो इसने मिला के क्या बना दिया, ये बना दिया। ये तो क्या है कि पहला स्वर मात्रा के रूप में, यानी ये जो ऊ है ये अपनी मात्रा देगा रा को, तो रा को मात्रा देगा तो शब्द क्या बन गया, रू। और यहां से ये जो आ है जो दूसरा आता है वो हमेशा याद रखना इसका वर्ण विच्छेद नहीं होता है। और दूसरी बात, क्योंकि खुद ये स्वर है तो स्वर का वर्ण विच्छेद नहीं होगा। क्लियर है चीजें, ये अपने वास्तविक रूप में आ जाएगा। तो यहां से क्या बन गया, ये ऊ के साथ ये बन गया सु रू आ और ता, और इसको मिला के क्या बन गया, ता। तो शब्द मिलके क्या बन गया आपके पास, शुरुआत। याद रखना हमेशा कि कभी भी जब भी किसी व्यंजन में लगातार दो स्वर आते हैं तो पहला स्वर हमेशा मात्रा के रूप में और दूसरा स्वर हमेशा अपने वास्तविक रूप में आता है। क्लियर है चीजें? आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए अगला है आपके पास एग्जाम्पल गुंजाइश। अब बेटा एक बात याद रखना कि जब गुंजाइश का वर्ण विच्छेद करोगे तो देखो ये रूल हमें अनुस्वार में पढ़ना आगे, फिलहाल अभी देख लीजिए यहां पे क्या होता है आपके पास कि इसका मैं सरलतम रूप लिख दूंगा पहले, गुंजाइश। क्यों? क्योंकि अभी बताया था थोड़ी देर पहले जब हमने गंगा का किया था, तो गंगा का कैसे किया था, ये लिखा था गंगा और इसका बना दिया था ये। अब इसका भी क्या रूल होता है बेटा, इसका रूल होता है कि जब भी पंचमाक्षर, ये आपके पास का, खा, गा, घा और गा, तो इसको बोला जाता है पंचमाक्षर।
ऐसी चा वर्ग की बात करूं, चा वर्ग में क्या आ जाएगा? छा, जा, झा और या। इसको प्रथम वर्ण, द्वितीय वर्ण, तृतीय वर्ण, चतुर्थ वर्ण और पंचम वर्ण। याद रखना, जब भी ऐसी कभी सिचुएशन हो तो देखिए, जैसे ये शब्द था गंगा, तो इसका क्या था? ये था गंगा, तो ये जो है गा वर्ग है, इसके बाद गंगा, तो गा अंग जो है ये बिंदु बीच में आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे इसकी मात्रा गंगा, तो ये इसकी ध्वनि आ रही है आपके पास इसकी तरह, यानी ये वाला गा, ये आ रही है इसकी, ठीक है, ये शब्द है गंगा। तो याद रखना हमेशा कि ये जो ग है, ये जो पंचमा वर्ण है, ये हमेशा परिवर्तित हो जाता है किसमें? पंचमाक्षर में। पर इसका कंडीशन रूल क्या है कि इसके बाद कोई इसी के वर्ग का होना चाहिए। जैसे ये था यहां पे, तो इसी के वर्ग का गा दिखा है मुझे यहां पे, तभी मैंने इसे परिवर्तित कर दिया। तो जैसे यहां पे था गुंजाइश, तो ये सब था यहां पे गुंजाइश, ये देखिए ये था गुंजाइश, तो इसको मैंने क्या लिख दिया? गुंजाइश। क्यों लिख दिया? क्योंकि ये वाला जो चा छा जा, ये कौन से वर्ग का है? ये आपके पास चा वर्ग का, और ये भी कौन से वर्ग का है? चा वर्ग का है। और ये पंचमाक्षर पंचमा वर्ग, ये जो है अनुनासिक है, वो आपके पास अनुस्वार है, तो ये भी आपके पास क्या हो गया? ये चा वर्ग का है पंचमाक्षर, है ना, और ये भी आपके पास चा वर्ग का है, कौन सा? तीसरा वर्ण। तो हमेशा तब परिवर्तित होगा जब उसके पीछे पंचमाक्षर के पीछे हमेशा कोई उसी वर्ग का मिलेगा। जैसे इसके पीछे हमेशा इसी के वर्ग का मिला, चा वर्ग का, ये पंचमाक्षर पांचवा है, तो इसको मैंने परिवर्तित करके इसको ऐ को क्या कर दिया, इसको बिंदु में गुंजाइश। क्लियर है चीजें? यहां देखिए, अब देखिए यहाँ पे जैसे सपोज शब्द दिया था गुंजाइश, तो मैंने इसको सरलतम रूप में क्या लिख दिया, ये पंचमाक्षर है, अनुस्वार पर बदल जाएगा पंचमाक्षर में, अनुस्वार को पांचवें अक्षर में, क्योंकि जा है तो चा छा जा, यानी चा वर्ग का पंचमाक्षर कौन सा, चा छा जा झा या, है ना, गुन जा इस, या ऐसे लिख दो, या तो फिर इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, गुण जायज, दोनों सही माने जाते हैं। क्लियर है चीजें? अब जब मैं इसका वर्ण विच्छेद करूंगा तो क्या होगा, इसका वर्ण विच्छेद क्या हो जाएगा, तो देखिए गा उ या जा आ ई शा और आ। वही बात कि जब लगातार दो स्वर, तो लगातार दो स्वर है, ये आपके पास पहला स्वर और ये आपके पास दूसरा स्वर है ना। पहला स्वर जो आ है वो अपनी मात्रा देगा जा को, तो क्या बन जाएगा जा, और ई अपने वास्तविक रूप में रहती है। ठीक है, तो इसका बन जाएगा आपके पास गा, इसको उ, उ गा को मात्रा देगा तो बन गया ये, यहाँ पे यहां लिख दो, आधा लिख दो या ऐसे रहने दो। जब ज, आ ने जा को मात्रा दी तो जा, ई अपने ऐसी रूप में, और सा आ जब सा को मात्रा देगा तो क्या होगा ये, तो शब्द बन जाएगा गुंजाइश। क्लियर है चीजें? ठीक, अब इससे अनुस्वार यानी बिंदु हट जाएगा। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखिए, आगे हम बात करते हैं स्वरों के वर्गीकरण के बारे में। तो बेटा स्वरों का जो वर्गीकरण है वो कुल कितने प्रकार से किया जाता है? कुल पांच प्रकार से। स्वरों का वर्गीकरण कितने प्रकार से किया जाता है? पांच प्रकार से स्वरों का वर्गीकरण किया जाता है, जिसमें पहला है आपके पास उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा आपके पास उच्चारण काल के आधार पर, तीसरा है जीभ के प्रयोग के आधार पर, चौथा है ओंठों की स्थिति के आधार पर, पांचवा है मुंह खुलने की स्थिति के आधार पर। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, तब तक thank you, good bye, thank you.